नमस्कार आप देख रहे हैं BPA News जहां प्रशासन ने 21 तारिक से सभी धर्मस्थल खोले जाने के आदेश जारी करे वहीं तमाम धर्मस्थलों ने 21 के बजाए 22 तारिक से धर्मस्थलों का गेट आम जन्मानस के लिए खोला वहीं 21 तारिक को पूरा कर्बला सेनिटराइज करा दिया गया और जगे जगे पर लोगों को जागरित किया गया तमाम लाउड स्पीकर के जरिये आने वाले जन्मानस को सोसल डिस्टेंसिंग के बारे में बताया गया वहीं कर्बला के केर टेकर इम्तियास खान ने भी हमें जानकारी दी कि तमाम भक्तों को सोसल डिस्टेंसिंग का ध्यान कराते हुए मास्क पहनना अनिवार बताया गया है और कर्बला को 21 तारिक के बाद 22 तारिक को खोला गया जब पूरा सैनिटाइजर पूरी तोर पर कर् संबादाता हरियोम दुवेदी की रिपोर्ट कानपूर बड़ी कर्बला गंगा बहराज है और हर के सामय गता रहा हुए और हर तरीके से मतलब कान Tucson का जो है कि आ गया चारी जाय रहा है और दो तीन-चार घंटे में फ़िए इस ऐसे मौह चुछ कर दिया टो किःए कोAR दिया और खुलने के बज़े से भी किसी तरीके मतलब सनाटाइजर करोना जरूरी है ये गेट से लेके रोजे में बारादरी हाल में पुमे के पास और अंदर मौला अली के रोज़ा वहां भी सनाटाइजर सब करवाते हैं और बार बार जो है जो पब्लिक जिफ से चलने लगी है तो बार बार सनाटाइजर का एंदर सक्माल किया जाएगा आगे क्या मैसेज देना जायते हैं जो आने वाले भक्त है या जो भी क्या मैसेज देना जायते हैं देखिए यहां पर जो आ रहे हैं जाहिरीन, इस रौजए मामसान अल्यासलाम के दर पर, यहां पर सवातने पनी मनद मुराद लेके, और ऐसा कोई मसला नहीं है, बहुत आराम से सब जाहिरीन आते हैं, जारत करते हैं, सोसल डिस्टेंजिंग के पालन करते हैं, और जो बात हम मेरे जाहिरीन जो इस दर पर आते हैं, सभी धर्मत के लोग आते हैं, किसी को कोई पाबन भी नहीं है, हर तरीके से जो हम लोग बात को होते हैं, मास के लिए, सनाटाइजर के लिए, सोसल डिस्टेंजिंग के पालन करें, जो बीमारी चल रही है, उस हिसाब से यहां के आने इस वाले हर जाहिरी शॉप